नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक पर, एक ऐसा टॉपिक जिसके बारे में आप सभी जानना चाहते हैं और आप सभी सोचने की भी कोशिश करते हैं कि भारत के अगले प्रधानमंत्री कौन हो सकते हैं। आज हम यहां पर इसीलिए मोदी जी की कुंडली का एनालिसिस करने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या मोदी जी की कुंडली में अब भी प्रधानमंत्री बनने के योग बाकी हैं या नहीं हैं। क्या कहती है मोदी जी की कुंडली और क्या कहती है भारत की कुंडली। भारत की कुंडली में राजनीतिक अस्थिरता दिखाई देती है या राजनीतिक स्थिरता दिखाई देती है, मतलब कि the political situation will be stable in the India और it will be disbalance in India for future. तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर कि किस तरह से सिचुएशन चलती है। पहले हम बात करते हैं भारत की कुंडली के बारे में, उसके बाद बात करेंगे हमारे मुख्य प्रधानमंत्री मोदी जी की कुंडली के बारे में कि किस तरह से सिचुएशन यहाँ पर जाती हुई दिखाई देती है। देखिए, भारत की कुंडली आप सभी को पता होगी, फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 1947 12 बजे की कुंडली है रात की, जो कि वृषभ लग्न को दर्शाती है। और वृषभ लग्न की कुंडली के कारण से आप देखिएगा कि काफी समय से शनि का जो पैटर्न यहाँ पर बना हुआ है वो एक स्थिर पैटर्न पर यहाँ पर चल रहा है और शनि कहीं ना कहीं एक मूवमेंट यहाँ पर दिखाता है भारत के लिए। यहाँ पर अभी जो शनि की पोजीशन है वो भाग्य स्थान और कर्म स्थान को लेकर के चल रही है और ये एक बहुत बड़ा योग यहाँ पर बनता है जिससे कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी कहीं ना कहीं इस कुंडली में दिखाई देती है। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होने के कारण से ही यहाँ पर शनि का जो ये प्रभाव है ये हमें फायदा देता हुआ नजर आ रहा है। अगर आप देखेंगे, छोटी सी एक चीज बताता हूं यहाँ पर, पाकिस्तान की कुंडली का जब आप एनालिसिस करोगे तब आपको पता चलेगा कि किस तरह से सत्ता परिवर्तन का योग बना और इसी शनि ने किस तरह से जाते जाते सत्ता परिवर्तन यहां पर दे दिया। हालांकि अभी भी एक साल तक पाकिस्तान की कुंडली में राजनीतिक अनस्टेबिलिटी रहेगी, बट उसके बाद एक लंबे समय के लिए राजनीतिक स्टेबिलिटी आती हुई नजर आएगी। इसी तरह से भारत की कुंडली में अभी जिस तरह से शनि का गोचर चल रहा है ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण चल रहा है और शनि के गोचर के साथ साथ गुरु का जो गोचर है ये भी काफी ज्यादा प्रभावशाली है। तो गुरु का गोचर कहीं ना कहीं देश में आर्थिक व्यवस्था को सुधारने की कोशिश करेगा और शनि का गोचर देश की प्रगति को, देश की विकास को आगे बढ़ाने की कोशिश करेगा। ये बहुत अच्छी बात है हमारे देश के लिए कि आने वाला समय भारत के लिए तो कहीं ना कहीं स्टेबल रहता है, दुनिया में चाहे जो मर्जी हो जाए, बट भारत परेशानियों से निकल के बाहर आएगा, भारत मुसीबतों से लड़ के बाहर आएगा। ये बिल्कुल सही स्थिति यहां पर दिखाई देती है।
एक जो बहुत ज़्यादा नेगेटिव चीज़ भारत में दिखाई देती है, यही सबसे बड़ी कमजोरी बनता हुआ नजर आ रहा है, और वो है भारत की कुंडली में धार्मिक चीज़ों को लेकर के विवाद उत्पन्न होना, रिलीजियस एक्टिविटीज़ में या रिलीजियस चीज़ों में परेशानियां पैदा होना, और ये अभी थोड़ा लंबे समय तक चलेगा। इसी वजह से भारत एक तरफ तो कहीं ना कहीं बैलेंस होता हुआ नजर आएगा और दूसरी तरफ भारत कहीं ना कहीं स्ट्रगल करता हुआ नजर आएगा, और ये एक बहुत बड़ी परेशानी क्रिएट कर सकता है। अदरवाइज आप देखेंगे पॉलिटिकल चीज़ें जो है वो स्टेबल रहेंगी, लॉ स्टेबल रहेगा, बिजनेस भारत में बढ़ता जाएगा, इकोनॉमिकल ग्रोथ भारत में काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और भारत का विकास कहीं ना कहीं आने वाले तीन से चार साल तो दिखाई देता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। परंतु भारत में इन्हीं तीन से चार सालों में रिलीजियस एक्टिविटीज़ को लेकर के काफ़ी ज़्यादा परेशानियां यहाँ पर की जा सकती हैं और उन परेशानियों की वजह से जनता को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है, इसके चांसेस यहाँ पर बनेंगे। ये बिल्कुल ऐसा है कि एक तरफ तो हम चीज़ों को अच्छा करने की कोशिश कर रहे हैं और दूसरी तरफ चीज़ों को हम बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। या फिर इसका सही एग्जाम्पल दूं जो कि हमारे भारत के कई राज्यों में आपने देखा होगा, मैंने तो देखा ही है काफ़ी राज्यों में, एक दिन सड़क नहीं बनती है और कुछ ही दिनों के बाद वही सड़क किसी और के द्वारा तोड़ दी जाती है किसी और चीज़ को अच्छा करने के लिए। ये एक पैटर्न चलता है india में, I don't know आपके शहर में चलता है नहीं चलता है, बट मैंने काफ़ी बार काफ़ी जगह पे देखा है। तो इसी तरह से एक तरफ तो राजनीतिक स्थिति अच्छी है, इकोनॉमिकल स्थिति अच्छी है, यहाँ पर भारत एक अच्छी प्रगति की तरफ जा रहा है, लोगों को रोजगार मिलेगा, बिजनेस अच्छा चलेगा, इकोनॉमिकल ग्रोथ सबकी अच्छी होते हुए दिखेगी। दूसरी तरफ आप स्ट्रेस रहेंगे, रिलीजियस एक्टिविटीज़ को लेकर के परेशान रहेंगे और कोई ना कोई मुद्दा देश में चलता रहेगा, उस वजह से देश में अशांति का माहौल भी कंटिन्यूअसली बना रहेगा। ये एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक यहाँ पर रहने वाला है। परंतु अच्छी बात क्या है कि ग्रोथ है और आम आदमी कहीं ना कहीं आगे बढ़ता हुआ अपने आप को जरूर देखेगा। तो आने वाले तीन से चार साल तो ग्रोथ दिखाई देती है, ये तो क्लियर है। अब तीन साल के बाद या चार साल के बाद का स्थिति कैसा है तो उसमें भी लंबा समय है, उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। बट इस बीच में क्या कोई वॉर की सिचुएशन बनती है भारत में? वॉर की सिचुएशन तो नहीं बनती, इन दो तीन सालों में तो बिल्कुल भी नहीं बनती। मतलब कि इस समय में अगर कोई भी कंट्री भारत में आकर के हमला भी करती है तो उसे मुंह की ही खानी पड़ेगी, ये तो क्लियर है। भारत डट के सामना करने वाला है और जीत के बाहर निकलने वाला है, इस स्थिति पर ये चीजें चलती हुई दिखाई देंगी। तो ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है यहां पर, इसीलिए भारत अपने आप को एक, एक बहुत अच्छे लेवल पे आगे ले जाने की कोशिश करता हुआ नजर आएगा। अब बात करते हैं यहां पर भारत के प्रधानमंत्री जी के बारे में। मोदी जी की कुंडली आखिर किस तरह से अभी चल रही है? देखिए, मोदी जी की कुंडली में भी काफी ज्यादा अच्छे योग हैं और मोदी जी की कुंडली में अभी का जो समय चल रहा है ये भी काफी ज्यादा अप एंड डाउन वाला चल रहा है। मतलब कि मोदी जी की कुंडली में अभी यहाँ पर समय तो बलवान है नो डाउट, बट यहाँ पर देखा जाए तो चीजें जो है वो थोड़ी सी प्रॉब्लम भी इनके लिए क्रिएट कर रही है। इसीलिए आप देखिए एक तरफ तो ये चीज़ों को अच्छा करने की कोशिश करेंगे और दूसरी तरफ मेंटल स्ट्रेस कहीं ना कहीं बना रहेगा किसी न किसी राज्य के कारण से, तो वो एक बेसिक नेचर इनका चलता जाएगा। बट अच्छी बात क्या है, गोचर में आप देखिए इनकी कुंडली में, क्योंकि वृश्चिक लग्न की कुंडली है, शनि गोचर में तीसरे और चौथे स्थान को यहाँ पर कवर कर रहा है और गुरु तो मूल त्रिकोण में यहाँ पर बैठा हुआ है, मीन में यहाँ पर बैठा हुआ है, पांचवें घर पर बैठा हुआ है। बहुत ही ज़्यादा उत्तम योग यहाँ पर बनाता है और ये उत्तम योग कहीं ना कहीं इनके लिए राजनीतिक करियर को और भी ज़्यादा प्रबल बनाने की कोशिश करता है। मतलब कि ये तो क्लियर है कि आने वाले एक दो सालों में मोदी जी एक बहुत बड़े लेवल पे राजनीतिक तौर पर बाहर आते हुए दिखेंगे और काफ़ी सारी चीज़ें काफ़ी सारी चीज़ें करने की कोशिश यहाँ पर करते हुए नजर आएंगे, इसके चांसेस बनते हैं। देखिए, बायस्ड होके या किसी एक पार्टी को फॉलो करके मैं नहीं बता रहा हूं, इस बात का विशेष ध्यान दीजिएगा। जो ग्रहों की चाल यहां पर दिखाई देती है वही मैं यहां पर आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूं। तो ये जो समय रहेगा इसमें एक ही चीज जो है वो है कि जितनी मेहनत यहां पर मोदी जी करेंगे उतना ही इन्हें अच्छा रिजल्ट यहां पर मिलता हुआ नजर आएगा और काफी अच्छे लेवल पे अपने आप को एक प्रेजेंटेबल तरीके से यहां पर पेश पेश करते हुए यहां पर नजर आएंगे। इसके पूरे पूरे चांसेस बनते हैं। यहां पर मोदी जी की कुंडली में अगर देख लिया जाए तो आप देखिए कितना अच्छा योग अभी जो चल रहा है और अभी ग्रह गोचर जो है कितने अच्छे यहां पर चल रहे हैं और ढाई साल तक स्थिति बहुत मजबूत यहां पर बनी हुई है। ये जो ढाई साल की स्थिति मजबूत बनी हुई है, इसी स्थिति के कारण से अगर आप देखेंगे यहां पर तो एक बहुत स्ट्रांग चीजें यहां पर चल रही हैं। पहला, भारत की कुंडली में राजनीतिक स्टेबिलिटी यहां पर दिखाई देती है। इनकी कुंडली में भी अभी आने वाले तीन साल काफी ज्यादा स्ट्रांग योग यहां पर बनाते हुए दिखाई देते हैं। मतलब कि दो चीजें तो क्लियर हैं। पहला, अपोजिशंस में मोदी जी जीत के बाहर निकलेंगे, इसके पूरे चांसेस हैं। मतलब कि अपोजिशंस हाई लेवल पर नहीं पहुंच सकता जब तक कि मोदी जी सत्ता में है। इसीलिए शायद हम आज देख भी रहे हैं कि कॉम्पिटिशन्स नहीं हो पा रहे, मतलब कि बीजेपी के अगेंस्ट में कंपटीशन में कोई बहुत बड़ी पार्टी नहीं है, कोई बहुत मजबूत पार्टी अब यहां पर नहीं दिखाई देती। बट कहीं ना कहीं इन्हें परेशानियां भी उठानी पड़ेगी। हेल्थ से रिलेटेड माइंड में स्ट्रेस, मेंटल स्ट्रेस काफी ज्यादा रहेगा। और अभी तो मैं पहले बार बार भी कह चुका हूं कि इस साल तो मोदी जी को अपनी हेल्थ का पूरा पूरा ध्यान यहां पर रखना चाहिए, क्योंकि ये जो समय रहेगा ये हेल्थ को थोड़ा सा परेशान करेगा, खासकर मानसिक अशांति यहां पर ज्यादा होते हुए दिखाई देगी। और ब्लड प्रेशर की अगर बीमारी है तो उसमें काफी ज्यादा इन्हें ध्यान रखने की जरूरत है, क्योंकि वहां पर इन्हें परेशानियां ज्यादा रहेंगी। अब सवाल आता है कि क्या मोदी जी 2024 में जो चुनाव होने वाले हैं उन चुनावों में क्या वापस से सत्ता में आ सकते हैं या नहीं? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। देखिए 2024 की जब मैंने इनकी कुंडली देखी है मोदी जी की, अभी जो एक, एक बेसिक एनालिसिस जो मैं बता रहा हूं आपको, क्योंकि 2024 तक शनि जो रहेंगे वो इनके स्वराशि केंद्र में बैठे रहेंगे। शनि का स्वराशि केंद्र में बैठ जाना एक बहुत बड़ा योग यहां पर बनाता है। और ये एक बड़ा रीजन है कि इनके सत्ता में बनने के तो चांसेस पूरे पूरे बनते हैं, मतलब कि ये अपनी प्रेजेंस तो वहां पर दिखाकर ही रहेंगे और काफी स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं कि 2024 के इलेक्शंस में ये जीतने की तरफ आगे बढ़ेंगे। इसके भी पूरे पूरे चांसेस यहाँ पर बनते हुए दिखाई देते हैं। इसके बारे में और डिटेल एक्सप्लेनेशन मैं आपको कब दूंगा, जब प्रॉपर डेट्स हमारे पास होंगी और कॉम्पिटिटर्स कौन-कौन हैं उसके बारे में जब पता चल जाएगा तो उसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। बट अभी जहां तक देखा जाए, क्योंकि 2025 तक तो इन्हें सत्ता में रहना चाहिए ऐसी कैलकुलेशन है, तो 24-25 के बीच में जो इलेक्शंस होने वाले हैं उसमें मोदी जी कहीं ना कहीं कमाल करने की कोशिश यहाँ पर ज़रूर करेंगे। और साथ ही साथ पीओके का भी मुद्दा बहुत जल्दी फ्रेम में आने वाला है और मोदी जी कहीं ना कहीं नोबेल पुरस्कार या कुछ एक अच्छा, अ, इन्हें अवार्ड भी यहाँ पर मिलता हुआ दिखाई देगा। इसके भी चांसेस यहाँ पर काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनते हैं, मतलब कि कुछ अचीवमेंट्स मोदी जी अपनी लाइफ में यहाँ पर ले सकते हैं, इसके पूरे पूरे चांसेस हैं। ओवरऑल अगर प्रॉब्लम है तो वो सिर्फ और सिर्फ हेल्थ की प्रॉब्लम दिखाई देती है और इन्हें अपनी हेल्थ का तो पूरा पूरा ध्यान यहाँ पर रखना चाहिए। अदरवाइज कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत, बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं है अभी। बट दुश्मन परेशान करेंगे, अपोजिशन प्रॉब्लम क्रिएट करने की कोशिश करेगा ही करेगा और ये उन प्रॉब्लम से ओवरकम हो जाएंगे, उसमें कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं है। बट फिर भी 2024 तक, 25 तक इवन हेल्थ में बड़े इश्यूज हैं यहाँ पर, तो इसीलिए अगर हेल्थ साथ देती है तो ये इलेक्शंस में रहेंगे, ये चुनाव में रहेंगे, ये सत्ता में भी रहेंगे। बट अगर हेल्थ ने साथ नहीं दिया तो डेफिनेटली फिर ये अपने आप को बैक करेंगे और किसी और को आगे लाने की कोशिश करेंगे। बीजेपी का जब मैंने ग्राफ देखा यहाँ पर, बीजेपी, बीजेपी की जब कुंडली मैंने देखी तो ये भी कैलकुलेशन आती है कि बीजेपी अभी और यहाँ पर स्टेबल पोजीशन में रहेगी india में और अभी इस, अ, फ्रेम में, मतलब कि आप ये कह सकते हैं कि 2027 तक तो बीजेपी का ग्राफ अच्छा है, उसके बाद धीरे-धीरे बदलाव यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो 2027 से पहले के इलेक्शंस में बीजेपी अपनी प्रेजेंस काफी अच्छे लेवल पे यहाँ पर दिखा सकती है। बट कुछ परिस्थितियां बदलेंगी यहाँ पर, कुछ चीज़ें बदलेंगी जिसकी वजह से बीजेपी को थोड़ा सा कष्ट उठाना पड़ेगा, थोड़ी सी परेशानियां उठानी पड़ेगी। बट परेशानियों से लड़ के फिर वापस से बीजेपी अपने आप को आगे लाने की कोशिश ज़रूर करेगी और 2027 तक का जो ग्राफ है वो बीजेपी को पूरा पूरा सपोर्ट करता है। इसके बाद दूसरी पार्टियों के बारे में भी बात करेंगे कि कौन सी पार्टी कहां पर स्टेबल आती है और कौन सा क्या चीज़ वहां पर बनता है। क्या राहुल गांधी पीएम बन सकते हैं, क्या रहेगी आम आदमी की पार्टी की स्थिति, उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। बट आज के लिए सिर्फ इतना ही कि NarendraModi जी की कुंडली मैंने आपको बता दी, india की कुंडली मैंने आपको बता दी और बीजेपी का जो ग्राफ बनता है उसके बारे में जो कैलकुलेशंस थी वो भी आपको बता दी। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी बात समझ में आई होगी और उम्मीद करता हूं कि इस बात से आप काफी कुछ आगे का अनुमान लगा सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पर जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप उनसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।